हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग आसान शब्दों में यह समझने वाले हैं कि कौन सी क्रीम या मलहम किस चीज में यूज की जाती है, फंगस के लिए कौन सा क्रीम सही होता है और पैरासाइट के लिए कौन सा क्रीम यूज होता है। आज ये सब अच्छे से समझेंगे, तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले जो हमारी क्रीम आती है वो है बीटाडीन। इस क्रीम को वैसे भाई बहन जरूर जानते हैं जो हॉस्पिटल या क्लिनिक में काम करते हैं, जो मेडिकल स्टूडेंट हैं। इस बीटाडीन में क्या-क्या पाया जाता है वो देख लेते हैं कॉम्पोजिशन में। देखो दोस्तों, मैं किसी भी क्रीम का तीन चीजें बताऊंगा। पहला, क्रीम का नाम, दूसरा, उस क्रीम में क्या कॉम्पोजिशन पाया जाता है, और थर्ड, उस क्रीम का किस कंडीशन में यूज किया जाता है। तो बीटाडीन का जो कॉम्पोजिशन है वो है sodium bicarbonate, citric acid, iodine, water. ये सब मेन कॉम्पोजिशन है जो आपको इस क्रीम में मिल जाती है, जो है 5%। इसके यूज की बात करें तो बीटाडीन का यूज बर्निंग में किया जाता है। जब किसी पेशेंट का स्किन जल जाए तो इसका यूज किया जाता है। स्मॉल कट, छोटे मोटे चोट या कट जाने पर इसका यूज किया जाता है। स्किन इन्फेक्शन, यदि त्वचा में कोई संक्रमण हो जाए तो इस बीटाडीन क्रीम का यूज किया जाता है। तो याद रखना दोस्तों, यह बीटाडीन ऑइंटमेंट 5% काफी इंपॉर्टेंट है और आपको यह क्रीम बीटाडीन के नाम से आसानी से मिल जाती है। अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट जो क्रीम आती है दोस्तों वो है Betnovate C. इस तरह की क्रीम आती है जो आपको मार्केट में Betnovate C नाम से मिल जाती है। इसका जो कॉम्पोजिशन है वो है बीटामेथासोन और क्लियोक्विनोल। ये दोनों कॉम्पोजिशन आपको इस क्रीम में मिलती है। और आपको ये भी बता दूं कि यह क्लियोक्विनोल एंटीबायोटिक होता है और यह बीटामेथासोन स्टेरॉइड होता है, और ये दोनों का यूज स्किन प्रॉब्लम के कंडीशन में करते हैं, जैसा कि यहाँ पर आप ये सब देख रहे हैं। इस क्रीम की यूज देखें तो इसका इस्तेमाल एक्जिमा में करते हैं, यानी कि जब हमारे स्किन में ऐसी कंडीशन हो जाए, रेडनेस के साथ इन्फ्लामेशन हो जाए तब करते हैं। सोरियासिस, यानी कि इस तरह की कंडीशन होने पर इसका यूज करते हैं, जैसा कि आप इस इमेज में देखकर समझ सकते हैं। और स्किन इन्फेक्शन में करते हैं। ये सब कुछ कंडीशन है दोस्तों जिसमें इस Betnovate C क्रीम का यूज करते हैं। होप सो आप समझ गए होंगे इस क्रीम का उपयोग। अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट जो Medicine आती है वो है बेटनोवेट एन। इसका जो कॉम्पोजिशन होता है वो है बेटामेथासोन और नियोमाइसिन होता है। पिछली Medicine में Betnovate C जो बताया था उसमें सी का मतलब क्लियोक्विनोल होता है और बेटनोवेट यह एन का मतलब नियोमाइसिन होता है, इसलिए इसे बेटनोवेट एन से हम सब जानते हैं। इसका यूज एक्जिमा, सोरियासिस और स्किन इन्फेक्शन में करते हैं। इसका भी अब आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट जो हमारी क्रीम आती है उसका नाम है क्वाड्रीडर्म। इस नाम से आपको मार्केट में मिल जाती है। इसके कॉम्पोजिशन देखें तो वो है क्लोट्रीमाजोल, बेटामेथासोन, नियोमाइसिन। इस क्रीम में क्लोट्रीमाजोल मिला होता है और यह क्लोट्रीमाजोल दोस्तों फंगस को मारने के काम में लिया जाता है, जो स्किन इन्फेक्शन से बचाने का काम करता है ये क्लोट्रीमाजोल। इस क्रीम का यूज देखें तो इसका इस्तेमाल रिंग वार्म जैसी समस्याओं में करते हैं। इस तरह की रिंग वार्म होती है जब हमारे स्किन पर ऐसा होता है तो इसके बचाव में क्वाड्रीडर्म क्रीम का यूज किया जाता है और डर्माटाइटिस में करते हैं। इसे स्किन इन्फ्लामेशन से भी जाना जाता है, जो इस तरह की कंडीशन होने पर इस क्रीम का यूज किया जाता है। नेक्स्ट जो क्रीम है दोस्तों वो है ओमनीजेन नाम की। इसी नाम से आपको मार्केट में मिल जाती है। इसकी कॉम्पोजिशन की बात करें तो वो है डाइक्लोफेनक। और आपको पता होना चाहिए कि किसी भी Medicine में यह डाइक्लोफेनक रहे तो आप समझ जाना कि वह दवा पेन किलर की है, यानी कि दर्द होने पर यूज किया जाता है। जैसा कि आप यूज में भी देख सकते हैं, मसल पेन और ज्वाइंट पेन में इस ओमनी जेल का यूज किया जाता है। इसका भी अब आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट जो आती है हमारी वो है कालाड्राइल। इसका जो कॉम्पोजिशन होता है वो है डाइफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड और कालामाइन पाया जाता है। ये तीनों की कॉम्बिनेशन से यह कालाड्राइल सॉल्यूशन बनाई जाती है। इसका इस्तेमाल स्किन एलर्जी होने पर करते हैं। मान लीजिए आपके बॉडी के किसी भी पार्ट पर एलर्जी हो जाए तो इसको आप लगा सकते हैं और सनबर्न होने पर भी इसका यूज आप कर सकते हैं। नेक्स्ट जो क्रीम आती है वो है लुलिकेन। इसी नाम से आपको मार्केट में भी यह क्रीम मिल जाती है। इसका कॉम्पोजिशन लुलिकोनाजोल होता है, जैसा कि आप क्रीम पर भी लिखा देख सकते हैं। दोस्तों आपको किसी भी Medicine का कॉम्पोजिशन ही याद करना होता है, इसलिए आप कॉम्पोजिशन जरूर ध्यान में रखें। इसका यूज स्किन इन्फेक्शन में करते हैं, रिंग वॉर्म में करते हैं और एथलेट्स फुट यानी कि इस तरह की पैर की कंडीशन होने पर आप इस लुलिकेन क्रीम का यूज आराम से कर सकते हैं। अब आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब नेक्स्ट जो क्रीम आती है वो है लोमेला।
इस तरह की यह क्रीम आती है जिसका कॉम्पोजिशन हाइड्रोक्विनोल एंड मोमेटासोन होता है। इन दोनों कॉम्पोजिशन को मिलाकर दोस्तों यह लोमेला क्रीम बनाई जाती है जो इस तरह की कंडीशन में यूज की जाती है। इस तरह की दाग से छुटकारा पाने के लिए इस क्रीम का यूज किया जाता है। इसका यूज देखें तो मेलाज्मा के कंडीशन में करते हैं, यानी कि फेस पर इस तरह के धब्बे जैसा दाग होने पर इस क्रीम का यूज कर सकते हैं और डार्क स्पॉट में इसका इस्तेमाल किया जाता है। अब नेक्स्ट जो क्रीम आती है हमारी वो है बर्नोल क्रीम, जो काफी फेमस और यूज होने वाली क्रीम है। इसका कॉम्पोजिशन एमिना क्रीन और सेट्रीमाइड होता है जो बर्न के कंडीशन में यूज किया जाता है। माइनर कट होने पर यानी कि छोटे मोटे कट लग जाने पर इस क्रीम का यूज किया जाता है। नेक्स्ट जो आती है हमारी वो है हेडेंसा नाम की क्रीम, जिसका कॉम्पोजिशन लेलोलाइन और मेंथोल होता है और इसका यूज देखें तो दोस्तों पाइल्स के कंडीशन में यूज किया जाता है, यानी कि बवासीर होने पर इसका यूज आप कर सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारी क्रीम आती है वो है कैंडिडा बी क्रीम, जिसका कॉम्पोजिशन क्लोट्रिमाजोल और बेंक्लोमेथासोन होता है और इसका इस्तेमाल दोस्तों फंगस के बचाव में करते हैं। मान लीजिए किसी के प्राइवेट पार्ट्स में किसी तरह का फंगल इन्फेक्शन हो जाए तो उस कंडीशन में इस क्रीम का आप यूज कर सकते हैं जो फंगस के इन्फेक्शन से बचाता है। इस तरह की इन्फेक्शन से यह क्रीम आपको बचाती है। होप सो आप समझ गए होंगे इस क्रीम का क्या काम है। नेक्स्ट जो क्रीम आती है उसका नाम है मेडर्मा, जो इस तरह की बॉक्स में आपको मिलती है। इसका यूज पिंपल वगैरह में करते हैं और इस तरह की छाइयों के बचाव में इस क्रीम का यूज किया जाता है। उम्मीद है दोस्तों आप समझ गए होंगे इस वीडियो में बताए गए मलहम के इस्तेमाल के बारे में। मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में।